तो क्या आप टेंथ क्लास के बाद ही अच्छा सा सरकारी नौकरी का तलाश में है? तो यह वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, वीडियो को पूरा देखिएगा। तो इस वीडियो में आप सभी को ITBP CONSTABLE kitchen service का vacancy आया हुआ है। इसमें लगभग लगभग जो पोस्ट है वो 819 पोस्ट है, काफी ज्यादा पोस्ट है। और सैलरी सबसे इंपॉर्टेंट है, लगभग उनहत्तर हजार सैलरी है इसका, ठीक है। तो चलिए हम लोग डिटेल से देखते हैं। ITBP vacancy जो है वो कांस्टेबल kitchen Services के लिए बेसिकली यहाँ पर आप सभी को जितने भी फोर्स हैं उन सभी के लिए खाना पकाना पड़ेगा बॉर्डर एरिया में, ठीक है। तो चलिए इसको हम लोग डिटेल से देखते हैं। मैं आप लोगों की इसका ऑफिशियल नोटिस भी दिखाऊंगा। तो देखिए पोस्ट का जो नाम है वो है ITBP CONSTABLE kitchen Service, ठीक है। और आईटीबीपी का फुल फॉर्म होता है Indo Tibetan border police force, ठीक है। Indo Tibetan border police force, यानी कि बॉर्डर में पुलिस रहता है, फोर्स रहता है, तो वहां पर उनको खाना पकाकर खिलाना है, ठीक है। तो यही यहाँ पर काम करना रहेगा आप सभी को। और इसका लास्ट डेट है फॉर्म भरने का, इसका लास्ट डेट इसका लास्ट डेट यहाँ पर मेंशन नहीं है, बाद में पता चल जाएगा लास्ट डेट, ठीक है, मैं बताऊंगा। अक्टूबर, एक अक्टूबर तक लास्ट डेट है इसका। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पर देखिए कुछ फी देख लेते हैं कि आपको कितना फी देना पड़ेगा इस फॉर्म को भरने के लिए। आपको एप्लीकेशन फ़ी के तौर पर हंड्रेड रुपीज़ देना पड़ेगा। कितना? हंड्रेड रुपीज़ देना पड़ेगा अगर आप जनरल या ओबीसी या ईडब्ल्यूएस से हैं तो। अगर आप अगर आप एससी एसटी है या वुमेन है या एक्स सर्विसमैन है तो आपको कोई भी चार्ज नहीं देना है। बढ़िया है। आगे देखिए जो पेमेंट है वो ऑनलाइन होगा, ठीक है, ऑफलाइन कहीं नहीं देना है। उसके बाद देखिए स्टार्ट हुआ है दो नौ दो हज़ार चौबीस को और फिर लास्ट डेट है एक अक्टूबर 2024 तक। ये इंपॉर्टेंट डेट है। अभी आपके पास लगभग बीस दिन के आसपास समय है, आप अगर चाहे तो फॉर्म भर सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर एज लिमिटेशन, एज लिमिट क्या है, 18 से 25 वर्ष के बीच के कैंडिडेट इस फॉर्म को भर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अब आगे देखते हैं हम लोग फिजिकल जो स्टैंडर्ड है वो क्या होना चाहिए। जो हाइट है वो देखिए हाइट आपका होना चाहिए, अगर आप लड़के हैं मेल है तो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, अगर फीमेल है तो 155 सेंटीमीटर होना चाहिए। और अगर आप आ, अगर आप शेड्यूल्ड ट्राइब से आते हैं, एसटी से हैं, तो फिर आपका देखिए यहाँ पर फीमेल का एक सौ फीमेल का 148 और मेल का 160। उसके बाद अगर आप एसटी से आते हैं तो लड़कों का एक सौ अंठावन, लड़कियों का एक सौ सैंतालीस। उसी प्रकार से फिर देखिए नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ है, अगर नॉर्थर्न स्टेट से आप आते हैं तो 155 और एक सौ सैतालीस सेंटीमीटर होना चाहिए हाइट, ये हो जाएगा, कोई दिक्कत है नहीं। उसके बाद देखिए नेक्स्ट यहाँ पर चेस्ट, आपका जो छाती है वो कितना चौड़ा होना चाहिए, तो देखिए यहाँ पर मिनिमम 75 सेंटीमीटर होना चाहिए और इसको आप 80 तक <coughs> सांस को फुलाकर 80 तक आप इसको एक्सपेंड कर सकते हैं, तो आप इसके लिए एलिजिबल है। यानी कि सांस भरना है कस के मुंह में, ठीक है, कस के हवा लेना है ताकि आप जब दौड़े कुछ काम करें तो आपके पास ज़्यादा एनर्जी हो, ज़्यादा हवा शरीर में रहेगा तो ज़्यादा ऑक्सीजन मिलेगा, ज़्यादा ऑक्सीजन मिलेगा तो आप में ज़्यादा ताकत रहेगा, ठीक है। तो यही यहाँ पर अप्लाई होता है, मतलब ज़्यादा हवा आप इनहेल कर सकते हैं, पाँच सेंटीमीटर छाती से बढ़ जाता है अगर आप अच्छा खासा इनहेल कर लेते हैं तो, हवा अपने अपने पेट में या छाती छाती में मतलब अपने फेफड़े में भर लेते हैं तो। देखिए नेक्स्ट अगला यहाँ पर है, और अगर आप अगर आप यूनियन टेरिटरी से आते हैं, ठीक है, और फिर शेड्यूल्ड ट्राइब से आते हैं तो यहाँ पर पचहत्तर है, वही है सेम, कुछ भी अंतर नहीं है इसमें, ठीक है, सेम है। तो इसको हम लोग नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। उसके बाद यहाँ पर देखिए पोस्ट का नेम, जैसे कि मैंने आप लोगों को बता दिया, कांस्टेबल है, किचन सर्विस, 819 पोस्ट है। और यहाँ पर क्वालिफिकेशन क्या है, देखिए क्वालिफिकेशन है टेंथ पास, टेंथ पास, लेकिन यहाँ पर एक क्राइटेरिया और ऐड किया गया है। कोर्स देखिए, कोर्स इन फूड प्रोडक्शन और kitchen, course in food production आप किए हुए हैं, फूड प्रोडक्शन का कोर्स होता है वो किए हुए हैं, या किचन का कोर्स किए हुए हैं, खाना कैसे पकाना है, किस तरीके से पकाना है, ये सब किचन आ, का पढ़ाई होता है, ये किए हैं तो ही आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। ये थोड़ा सा एक आ, थोड़ा एडिशनल है, टेंथ के टेंथ क्लास के बाद एक्स्ट्रा यहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन चाहिए। ये सब जैसे बहुत सारा स्कूलों में पढ़ाई होता है या एक योजना चलता है पीएम के वी वाई, ठीक है, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, इस तरीके से वो सब में ये सब सिखाया जाता है। अगर आप वो कोर्स किए हैं तो आप इजीली इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, इसका जो ओरिजिनल नोटिस है उसको पढ़कर देखते हैं, उसमें कुछ कुछ और इम्पोर्टेंट्स आपको इम्पोर्टेंट पॉइंट मिलेगा। और ये जो आ, ये जो नोटिस है ये आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर लीजिएगा, टेलीग्राम ग्रुप में मैं इसे डाल दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, Indo Tibetan border police force, और यहाँ पर जो ऑनलाइन स्टार्टिंग डेट है, स्टार्टिंग डेट है वो आपका है दो सितंबर से स्टार्ट हुआ है और फिर एक अक्टूबर 2024 तक चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करना है। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर टोटल वैकेंसी 819 है, उसमें से मेल मेल का यहाँ पर जो अनरिजर्व है, ठीक है, सामान्य है वो है तीन सौ नवासी। उसके बाद यहाँ पर एससी का इकतालीस है, एसटी का साठ है, इस तरीके से ओबीसी का एक सौ अड़तीस है, ईडब्ल्यूएस का उनहत्तर है, टोटल छः सौ संतानबे। उसके बाद देखिए फीमेल का भी यहाँ पर दिया हुआ है और टोटल नीचे दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। और फिर नीचे आते हैं, कुछ जो इम्पोर्टेंट है वो मैं यहाँ पर मार्क करके ऑलरेडी रखा हूँ, जैसे कि यहाँ पर देखिए पे स्केल, पे स्केल यानी कि आपको सैलरी कितना मिलेगा। लेवल थ्री का जॉब है, ठीक है, इसमें साढ़े सत्ताईस हज़ार से स्टार्ट है और ये उनहत्तर हज़ार तक जाएगा, ये उनहत्तर हज़ार तक जाएगा। काफ़ी अच्छा सैलरी है। आगे देखते हैं हम लोग यहाँ पर एज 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 लिमिट देखिए, एज लिमिट जो है वो मैंने आप लोगों को पहले बता दिया अठारह से पच्चीस तक है। और मेट्रिकुलेशन, मेट्रिकुलेशन मैट्रिक का सर्टिफिकेट यानी कि मैट्रिक पास होना चाहिए। उसके बाद इसमें देखिए N S Q F level one course in food production और किचन, ये कोर्स होना चाहिए from National Skill Development Corporation और from the institutes recognised by National Skill Development Corporation. P M K V Y से भी आप किए हैं तो इट्स ओके, आप आराम से फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। और कुछ इम्पोर्टेंट यहाँ पर, और कुछ इम्पोर्टेंट आई थिंक, हाँ, जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो समझ लीजिए, ठीक है। सिलेक्शन प्रोसेस है, सबसे पहले आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा, इसका एग्ज़ाम देना पड़ेगा। उसके बाद एग्ज़ाम में जो जो सिलेक्ट होंगे बस मेरिट लिस्ट बनेगा, उसके बाद पोस्टिंग दिया जाएगा, ठीक है। तो इसका जो ऑफिशियल, ऑफिशियल वेबसाइट है वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा। और, और इस तरीके से आपको सबसे पहले यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन कर लेना है, रजिस्ट्रेशन कर लेना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद फॉर्म अप्लाई करना है। जस्ट वन मिनट, ये देखिए, ये, ये प्रोफाइल ओपन हो रहा है यहाँ पर, ये तो लॉगिन करने के लिए है, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। दोनों का लिंक मैं दे दूंगा, रजिस्ट्रेशन करने के लिए भी और लॉगिन करने के लिए भी। यहाँ पर आपको सबसे पहले पूरा फॉर्म फिल करके रजिस्ट्रेशन कर लेना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपके पास आ, रजिस्ट्रेशन नंबर, ठीक है, और पासवर्ड बन जाएगा। ईमेल आईडी पासवर्ड से आप इसको लॉगिन करके अपना फॉर्म भर के सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये पूरा मैं लिंक जो है वेबसाइट है, वेब ऑफिशियल वेबसाइट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, जाकर अगर आप चाहते हैं तो फॉर्म भर लीजिएगा। आज के लिए इतना ही, और अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और इसी प्रकार से अब से जो इम्पोर्टेंट वैकेंसीज आता है सबको मैं इस चैनल पर आप लोगों के लिए अपलोड कर दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप सभी वैकेंसी को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल तो नहीं है, लेकिन बहुत सारा ऐसा वैकेंसी है जिसमें आप एलिजिबल होंगे, उसको ज़रूर भर लीजिएगा, ठीक है। आज के लिए इतना ही। Thank you for watching video. जय हिंद, जय भारत।